तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अभी कुछ दिनों से एक प्रॉब्लम आ रही थी। आपने देखा होगा एंड्रॉयड के सब मोबाइल में एक प्रॉब्लम आने लगी थी। कोई भी ऐप आपको खोलते हैं, ऐप्स खोलते हैं तो वहाँ पर आपको एरर आ रहा था, नॉट रिस्पॉन्डिंग, या फिर क्रैश हो रही थी ऐप्स, या ओपन ही नहीं हो रही थी, या बहुत सारे इश्यूज आ रहे थे ऐप को ओपन करने को या ऐप को यूज़ करने के लिए। दोस्तों जो आ, आगे मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम से कैसे सोल्यूशन ले पाएंगे, कैसे आप उस प्रॉब्लम को दूर कर पाएंगे। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आ रही थी ये सैमसंग नहीं, ये सैमसंग क्या हर Android Mobile में ये प्रॉब्लम आपको आ रही थी। बट आज मैं जो आपको बताने वाला हूँ सैमसंग मोबाइल के अंदर बताने वाला हूँ। अगर आप उस स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है सोल्यूशन हो जाएगी, और वही स्टेप अगर आप दूसरे एंड्रॉयड फ़ोन पर भी करेंगे तो भी आपकी प्रॉब्लम को दूर हो जाएगी। तो आगे चलते हैं दोस्तों, मैं पूरे स्टेप बताऊंगा कहाँ ये कहाँ से आप उसको दूर कर पाएंगे। दोस्तों तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, या अगर आप सैमसंग के मोबाइल में चला रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ कहाँ मिलेगा। कोई दूसरा मोबाइल चला रहे हैं तो यहाँ पर आपको सर्च मार लेना है ऐप्स को। तो यहाँ पर आपको सर्च मार लेना है ऐप्स का नाम। उसके बाद आपको जाना है वहाँ पर सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको ऐप्स का ऑप्शन। आप देख रहे हैं ये ऐप्स का नाम मिल रहा है आपको। इस सेटिंग में जाना है और सर्च मारना है एंड्रॉयड। आपको यहाँ पर सर्च मारना है Android System WebView. आपको जैसे ही यहाँ पर सर्च मारेंगे, सर्च मारने के बाद आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आएंगे थ्री डॉट्स पे, आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा अनइंस्टॉल अपडेट। आपको अनइंस्टॉल अपडेट को यहाँ पर ओके करके कंफर्म कर देना है। तो आपको फर्स्ट यहाँ पर कर देना है इस ऐप को अनइंस्टॉल अपडेट को। उसके बाद आपको करना क्या है, अपने जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाएंगे अपने माय ऐप्स में, तो आपको वहाँ पर वो ऐप मिल जाएगा अपडेट के लिए। तो आपको सिंपली उस ऐप को कर लेना है अपडेट और ये आपकी प्रॉब्लम वहाँ पर सोल्यूशन हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर आपको सबसे ऊपर मिल रही है वो ऐप। आपको सिंपली करना क्या है, उस ऐप को कर लेना है अपडेट। जैसे ही आप इस ऐप को अपडेट करेंगे आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगी, जो कि मेरे को मेरे साथ हुई है और मेरी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे या इंस्टॉल कर लेंगे, उसके बाद आपकी जो भी प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो रहा था और मैंने इस ऐप को अपडेट किया और उसके अनइंस्टॉल करके अपडेट किया और मेरी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो गया। तो यही कि इस टाइप अगर आप कोई से भी Android Mobile में फॉलो करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ बताना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, या कोई मुझे सजेशन देना चाहते हैं दोस्तों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर अभी पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो thank you दोस्तों।